13.0.12.0 क्या है कि latest update कुछ दिन पहले ही हमारे रेडमी के Note 10 Pro और Pro Max device के लिए रोल आउट होना शुरू हो चुका है। बट ये जो update है ना, एक ग्लोबल update है, not for India. और मैंने दो दिन पहले एक वीडियो भी बना के दिया था कि भाई इसका टेस्टिंग करके आपको जल्दी वीडियो प्रोवाइड करूंगा, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि इसमें आखिर हमें नया क्या कुछ देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं और जो कुछ भी मैं यहाँ पे आपको चेंज बताऊंगा ना, ये चेंज मे भी आगे चल के इंडियन यूजर्स को भी मिलेगा या नहीं, वो सब कुछ आपको यहाँ पे पता चलेगा। और ये update आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है या नहीं है, जो अगला update आएगा उसका वेट करना चाहिए या नहीं, वो भी आपको यहाँ पे आइडिया लगने वाला है। इसलिए लास्ट तक वॉच करिएगा और पसंद आता है तो लाइक करेगा। और कस्टम रोम का वीडियो फिर से मेरे सेकंड channel पे शुरू होने वाला है, क्योंकि तबीयत धीरे धीरे ठीक हो रही है, तो यार Subscribe जरूर कर लेना। सबसे पहले आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि 13.0.12.0 का ये जो update साइज है ना, वो आपको 347 MB का देखने को मिलता है, जो कि ओवरऑल एक ठीक ठाक साइज है जिसमें कुछ चीज़ें ऐड की जा सकती है, ठीक है। लेकिन चलिए देखते हैं फाइनली क्या कुछ ऐड किया जाता है। इंडिया का जो update आया था 13.0.5, जिसमें कई सारी चीज़ें इंप्रूव किया गया था, लेकिन जिसका हमें इंतजार था वो नहीं आया था। तो सेम चीज़ें यहाँ पे भी हमें देखने को मिलता है। और इसके पहले मैंने इंडोनेशिया रोम का रिव्यू किया है, जिसमें आपको MIUI का डायलर कॉन्टैक्ट वगैरह देखने को मिलता है। आपने नहीं चेक किया तो चेक कर लेना। और वहाँ पे मैंने कैमरा टिंट को भी फिक्स करके आपको बता रखा है। लेकिन यहाँ पे इस update की बात करें ना, तो जिस तरीके से सभी डिवाइसेज को नया नया कंट्रोल सेंटर मिल रहा है नए नए update के साथ, सेम उसी तरीके से यहाँ पे काम नहीं दिखाई देता करता हुआ, क्योंकि यहाँ पे हमें ओल्ड कंट्रोल सेंटर अभी स्टिल देखने को मिलता है, ऑफिशियली नया वाला एक्टिवेट नहीं किया गया। तो मे बी आने वाले टाइम में होगा, बट पता नहीं सबसे पहले इंडिया को मिलेगा, ग्लोबल को मिलेगा या इंडोनेशिया को मिलेगा, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन जिस तरीके से चेंज इस बार पहले इंडिया को प्रोवाइड किया जा रहा है, उस पर ग्लोबल और इंडोनेशिया का जा रहा है ना, लगता है कि सबसे पहले इंडिया वाले डिवाइस को ही मिलने वाला है। बट जो होगा वो तो आने वाले टाइम में मैं आपको बता दूंगा। तो पहला कमी आपको यहाँ पे दिखाई देता है कि कंट्रोल सेंटर हमें ओल्ड देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे एक एडवांटेज और देखने को मिल जाता है, जो कि हमारा यहाँ पे है लॉन्चर। जी हाँ, यहाँ पे लॉन्चर के अंदर जो कि रिलैक्स, बैलेंस और फास्ट का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है, जैसा कि इंडियन यूजर्स को प्रोवाइड किया गया था। तो ग्लोबल में भी ये ऑप्शन है जो आ चुका है, लेकिन सबसे पहले इंडिया में आया था। तो यहाँ पे आप है जो एनिमेशन वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। तो जो भी आपको यहाँ पे स्केल पसंद आता है एनिमेशन का ना, वो आप यहाँ पे सेट कर लो, और ये बाय डिफ़ॉल्ट है। वैसे तो ये फीचर्स आप भाई अलग से डाल सकते हो, update कर सकते थे लॉन्चर को करते हुए, लेकिन अब ये ऑफिशियली आ चुका है। और यहाँ पे ग्लोबल में अभी भी आपको सिर्फ और सिर्फ गूगल डिस्कवर का ऑप्शन मिलता है ऑन एंड ऑफ करने का, जबकि यहाँ पे इंडिया में और इंडोनेशिया में आपको ऐप, वैलेट और जो विजेट का सपोर्ट है वो मिल जाता है, जो कि मैंने वीडियो दिया है वन डे पहले, आप चेक कर लेना। लेकिन यहाँ पे भाई वही गूगल बाबा दिया गया है, जो कि कुछ लोगों को पसंद आता है, कुछ लोगों को पसंद नहीं आता, तो आप अपना ओपिनियन शेयर जरूर करना। इसके अलावा अगर हम इसके अबाउट की बात करें तो यहाँ पे 13.0.12 तो देखने को मिलता है, जिसमें ऑल एस्पेक्ट्स में आपको दिखाई देगा एट मंथ का लेटेस्ट वाला सिक्योरिटी पैच। जी हाँ, लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है, जबकि इंडिया में अभी सेवन मंथ का ही देखने को मिला है, तो नेक्स्ट update में उसे भी update कर दिया जाएगा।
तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देता है। इसके अलावा स्टोरेज पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दो सिस्टम के स्टोरेज आपको दिखाई देते हैं। तो एक जो है हमारा सिस्टम का मेन ओएस है और दूसरा यहाँ पे क्लिकेबल है, जहाँ पे आपका अदर और सिस्टम लॉग ऐड रहता है। और आने वाले टाइम में यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन भी ऐड हो जाएगा, क्योंकि कुछ कुछ डिवाइसेज में मेमोरी एक्सटेंशन भी है जो हमें दिखाई देने लग गया है। इसके बाद एक सबसे बड़ा डिमांडिंग फीचर जिसका हम वेट कर रहे थे, जो कि थर्टीन के आने के बाद मिस हो गया था, गायब यानी रिमूव किया गया था, वो है हमारा डार्क मोड का। तो इंडिया में ये फिक्स हो चुका था और ये ग्लोबल में भी अब फाइनली ये जो फिक्स हो चुका है। तो अब यहाँ पे आप इंडिविजुअल डार्क मोड का फुल बेनिफिट ले पाओगे और ये उनके लिए काफ़ी काम आने वाला है, जो कि डार्क मोड अक्सर यूज करते हैं अपने फ़ोन के अंदर। तो ये भी चीज़ें यहाँ पे बेटर हो चुकी है। लेकिन वहीं पे ऑलवेज ऑन की बात करें ना, तो ऑलवेज ऑन अभी भी आपको वही टेन सेकेंड वाला ही मिलने वाला है, जो कि ये नहीं देने वाले हैं, ठीक है। और साथ ही साथ जैसा कि बहुत सारे डिवाइसेज को जो फीचर्स नहीं दिया गया था सिस्टम ऐप्स को अनइंस्टॉल करने का, उसे प्रोवाइड किया गया, बट स्टिल हमारे इस डिवाइस के अंदर ये फीचर्स नहीं है। ओनली ऑन आपको भाई यहाँ पे ऐसे ही देखने को मिल जाता है ऑप्शन नॉर्मली, तो अनइंस्टॉल का फीचर्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। अगर नहीं ही देना है भाई फीचर्स, तो क्यों यहाँ पे सेटिंग में एक फोल्डर आपने दे रखा है अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स, इसे हटा ही देते हैं तो बेटर रहता है। कम से कम ये तो संतोष रहता है ना कि भाई ऑप्शन नहीं है तो इसका मतलब अब नहीं आएगा। लेकिन स्टिल शुरू से लेकर अभी तक ये ऑप्शन है, बट इस फोल्डर का कोई भी अभी तक यूज में नहीं लिया गया है और ना ही मुझे लगता है कि आगे हमें देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे और कुछ मुझे कोई खास बड़ा चेंज देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ सिस्टम के ऐप के update आने की वजह से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है थीम स्टोर का नया सा लुक, जिसकी वजह से यहाँ पे थीम थोड़े अच्छे से प्रॉपर तरीके से काम करते हैं और यहाँ पे यूजर इंटरफेस थोड़ा नया आपको देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसके बाद ये आपको नज़र आ जाएगा। और उसके बाद अगर हम अपने गेम टर्बो की बात करें तो गेम टर्बो वही जो आपको लेटेस्ट वाला इस बार देखने को मिल रहा है ना, किधर गया भाई हमारा गेम टर्बो, दिख जा। तो ये रहा हमारा 5.2 जो कि यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है। और अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ ये भी निकल के आ रहा है कि अभी जो नया लेटेस्ट गेम टर्बो का update आ रहा है ना, उनमें कुछ कुछ डिवाइसेज के अंदर ये जो एक्स्ट्रा ऑप्शन यहाँ पे दिए गए ना स्लाइडर के, वो गायब किए जा रहे हैं। तो क्या बताना आपके साथ ऐसा हुआ या नहीं? अगर हुआ तो भाई अपने सिक्योरिटी ऐप को अनइंस्टॉल कर देना, क्योंकि ऑफिशियली आपको कई सारे यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं और ये जो गेम टर्बो रियली में काम करता है और काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई करता है, और ये चीज़ मुझे यहाँ पे रियली में काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आया है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे इसके वीडियो टूल बॉक्स की बात करें कि वीडियो टूल बॉक्स में हमें क्या कुछ देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आपको डॉल्बी और स्टाइल के अलावा ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। लेकिन वहीं पे अगर परफॉर्मेंस रिजल्ट की बात करें कि क्या कुछ परफॉर्मेंस रिजल्ट अगर फाइनली में हमें देखने को मिला है, तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि जो हमारा अन टू टू है वो ओवरऑल ठीक ठाक है, कोई खास ज़्यादा डाउनग्रेड नहीं तो अपग्रेड भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जो है सी पी यू हंड्रेड पे मैंने सेट किया है, उसके बाद चेक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो एटी वन का आया है, जिसमें मैक्स एवरेज और मिनिमम भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और अनदर फिर से यहाँ पे मैंने गीकबेंच को ट्राई किया, जो कि ओवरऑल ठीक है, बट मल्टी थोड़ा सा और बेटर हो जाता तो मज़ा आ जाता। और यहाँ पे मैंने गेम टर्बो में जैसे ही ऐड करता हूँ सी पी यू थ्रोटल को, तो थोड़ा सा तो इंप्रूवमेंट आता है, बट लास्ट में हल्का फुल्का थ्रोटल भी आपको देखने को मिलता है। तो सी पी यू थ्रोटल का रिजल्ट मुझे उतना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लगा।
वहीं पर स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप की बात करें तो ये है 53, डबल सिम का डला हुआ है और मॉर्निंग में ये आ जाता है 52, यानी फुल नाइट में यहाँ पे करीब करीब 2% तो नहीं 1% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेटर है स्टैंड बाई के मामले में, क्योंकि मैक्सिमम हमें 2-3% तो देखने को मिलता ही मिलता है, बट यहाँ पे ओनली ऑन हमें 1% का ही बैटरी ड्रॉप दिखाई दिया है। अनदर यहाँ पे ज़्यादा कुछ मुझे चेंज देखने को नहीं मिला। तो ये जो update है ग्लोबल यूजर्स के लिए है, तो आपको जल्द ही अपने अपडेटर में देखने को मिल जाएगा, जहाँ से आप इसे ओटी update है जो कर पाओगे। लेकिन वहीं पे बात करें कि इंडिया में क्या कुछ देखने को मिलेगा, तो जो फीचर्स मैंने यहाँ पे आपको शो किए ना, ये सारे फीचर्स ऑलरेडी इंडिया में मिल चुके हैं सिवाय लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के। तो उम्मीद करते हैं कि जो नेक्स्ट update इंडिया में आएगा ना, उसमें हमें नया कंट्रोल सेंटर देखने को मिलेगा और कुछ और नए चेंज देखने को मिलेंगे, क्योंकि Redmi के Note 10 Pro और Pro Max के केसेज में सबसे पहले इंडिया में फीचर्स को प्रोवाइड किया जा रहा है, उसके बाद ग्लोबल और इंडोनेशिया में दिया जा रहा है। बस नंबर अलग अलग है, जैसे कि इंडिया में 13.0.5 है, इंडोनेशिया में 13.0.6 है और ग्लोबल में 13.0.12 है। यानी भाई नंबर का डिफरेंट है, लेकिन फीचर सब कुछ सेम निकल के सामने आ जाता है। तो अगर आपको MIUI का डायलर चाहिए तो आप इंडोनेशिया वाला रोम का वीडियो देख लेना और उसके बाद मजे ले लो, या फिर आप हाई स्टॉक पे हो, बूटलोडर अनलॉक नहीं है, तो सिंपल वेट करो अपने फ़ोन के सिस्टम के ओटी update आने का, उसके बाद आप बेनिफिट ले लेना। तो बस ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आज के इस update के ऊपर। आपका क्या ख्याल है, क्या है ओपिनियन, कमेंट जरूर करना। और इस update को मैंने चार्जिंग पे भी डाल के देखा है किस तरीके से चार्जिंग काम करता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 26 में यहाँ पे 33% जा रहा है, यानी चार्जिंग स्पीड भी यहाँ पे अच्छा देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि काफ़ी पुअर है, तो भाई ये सही है। तो बस इतना ही सा था, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग update के साथ। तब तक लिए बाय बाय।